सबको मेरा प्रणाम है, नमस्कार है। प्यारे बच्चों, ग्रुप डी वाले बच्चे जो ITI किए हैं और जो ITI नहीं किए हैं, दोनों बच्चों के बीच में कंफ्यूजन है। और ये कंफ्यूजन क्यों हुआ? तो ये कंफ्यूजन जो हम ही जैसे लोग टीचरों ने जो वीडियो बनाया उसी के कारण ये क्रिएट हुआ। और हम जैसे टीचरों ने ये वीडियो क्यों बनाया उस पर भी हम लोग प्रकाश डालते हैं। हम लोग जिस दिन मीटिंग हुई थी, जहां जब दिल्ली बोर्ड के सारे जो मेन हेड लोग आए हुए थे, जो सबसे उच्चतम अधिकारी मतलब मंत्री साहब के बाद जो अधिकारी थे, वो लोग जब आए हुए थे पटना, उस टाइम जो हम लोगों की मीटिंग हुई थी, उस टाइम क्या हुआ था कि हम लोग सब लोग बैठे हुए थे, सभी टीचर्स थे, और उस टाइम में हमने ये सवाल किया था कि सर आप ये बताइए कि ग्रुप डी में क्या ITI अनिवार्य होगा या नहीं होगा। तो उस टाइम उन्होंने आ, बोल दिया था कि नहीं, ग्रुप डी में ITI अनिवार्य नहीं होगा। उस टाइम की बातें हुई थी। हो सकता है कि उनके नॉलेज में उस टाइम नहीं रहा हो या उनको चीजें उतना लाइटली ही वो लिए होंगे उस टाइम, चूंकि एलपी टेक्नीशियन की वैकेंसी पर बातें हो रही थी तो लाइटली लिए होंगे, इट में भी वो ध्यान नहीं दे पाए होंगे। आ, अभी ऐसा लग रहा है। क्यों क्यों लग रहा है ऐसा? क्योंकि अब जब हमने अलग अलग जगहों से खोजबीन चालू किया, जब हमने बोर्ड के मेंबरों से बात करना शुरू किया, जब बोर्ड के लोगों से हमने बात करना शुरू किया, तब जाके हमने ये बातें हमको पिछले पाँच छः दिन से हमको पता था। बच्चे मैसेज पे मैसेज कर रहे थे कि बताओ सर, आप ही बता दो, आप ही की बात जो है सही मान लेंगे हम लोग, क्या सही है क्या गलत है। तो ये चीजें जब सामने आई मेरे दोस्त, तो हमने इसकी पड़ताल शुरू की अलग अलग जगहों से, फिर पता लगाना शुरू किया कि बताइए उस दिन तो ऐसा बोला गया था, क्या है नहीं है, बच्चे परेशान हैं और बच्चे जो है कहीं ना कहीं अपने आप को कंफ्यूज समझ रहे हैं। तो वहां पर जो बातें निकल कर आई, तो जो, जो हमने कंसर्न लोगों से जब बात किया तो उन्होंने हमको इस नोटिस के बारे में बताया। ये जो नोटिस आपके सामने है, ये नोटिस जो है उसी टाइम जब ग्रुप डी की वैकेंसी आई थी उस टाइम ये नोटिस आया हुआ था। और उस टाइम जो नोटिस आया था उसमें ये लिखा हुआ था, ये रेलवे भर्ती बोर्ड का नोटिस है, Government of India, Ministry of Railway, Railway Board का ये नोटिस है। इसमें क्या लिखा था हम आपको पढ़ के सुना देते हैं। Second column, keeping keeping in view the large scale mechan, uh, mechanization of maintenance, uh, modernization and authentication, uh, it has been deceived to reiterate uh, that future recruitment in technical department, uh, that is civil, mechanical, electrical and um, S&T department will be made on the basis of the minimum educational qualification of 10th pass plus National Apprenticeship Certificate NAC, um, NAC graduation by NS, NCVT and 10th pass plus ITI plus, यहाँ या नहीं दिया है, tenth plus pass plus ITI of instructions issued vide board letter under RRB इतना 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 डेटेड इतना। तो इसमें कहा गया है कि ये जो सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल और एसएनटी डिपार्टमेंट है, इसमें minimum qualification tenth plus ITI रहेगा।
और अभी इस बात की इस, ये तो एकदम लीगल नोटिस है बोर्ड का, लेकिन अभी जो मामला चल रहा है उसमें कुछ लोगों का ऐसा कहना है कि हेल्थ डिपार्टमेंट से कुछ वैकेंसी आई, सॉरी स्पोर्ट्स कोटा से कुछ वैकेंसी आई है जिसमें यही बात रखी गई है। तो हो सकता है मेरे दोस्त, अभी जब हमने अलग अलग लोगों से बात भी किया तो वो लोग बोले कि जो बोर्ड के ही लोग हैं अलग अलग बोर्ड के, तो उनका ये कहना है कि अभी तो सर हम एग्जैक्ट नहीं कह सकते, लेकिन मामला ये है कि जो जिस पोस्ट में टेक्नीशियन जाना संभव है, जिस पोस्ट में टेक्नीशियन तक जाना संभव है, उस सब पोस्ट में ग्रुप डी अनिवार्य रहेगा, ग्रुप डी अनिवार्य रहेगा, ग्रुप डी जो है वो अनिवार्य रहेगा, सॉरी ITI अनिवार्य रहेगा। उन जिसमें टेक्नीशियन ऊपर तक टेक्निकल काम जितना है उसमें टेंथ प्लस ITI अनिवार्य रहेगा। और जो नॉन टेक है, जैसे चपरासी की भी वैकेंसी आती है ग्रुप डी के तहत, खलासी की भी वैकेंसी आती है, तो जहाँ पर ITI वाले बच्चे नहीं भी रहेंगे तो चलेगा, तो वहाँ नॉन ITI वालों को भी मौका दिया जाएगा। लेकिन मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ सीट जो होगा वो टेंथ प्लस ITI वाले बच्चों का होगा, और मिनिमम परसेंटेज ऑफ सीट जो होगा वो नॉन ITI वाले बच्चों के लिए होगा, क्योंकि चपरासी, खलासी और या अन्य चीजें जो है उसमें ITI की जरूरत नहीं है, लेकिन जहाँ टेक्निकल काम है वहाँ टेंथ प्लस ITI को लिया जाएगा। लेकिन इस बात की पुष्टि अभी नहीं कर सकते, जब नोटिफिकेशन आ जाएगा तब हम लोग इस पर विशेष चर्चा करेंगे। लेकिन ज्यादा संभावना अगर आप कहिए, अभी जो सिचुएशन दिख रहा है, जो हो सकता है उस टाइम वो बात बात में ऐसे ही बोल गए होंगे, लेकिन रियल बात यही है कि tenth plus ITI technical post के लिए, और टेक्निकल पोस्ट ही लगभग 80 परसेंट के आसपास, 70 टू 80 परसेंट होता है। बाकी जो 20 परसेंट है वो नॉन ITI वालों वाले बच्चों को 20 टू 30 परसेंट उनको भी मिलेगा। तो ये कुल मिला के मामला है जो अभी सामने है, और ये नोटिस भी रेलवे भर्ती बोर्ड का नोटिस है जो आपके सामने है। उन्होंने एकदम क्लियर लिखा है कि civil, mechanical, electrical and SNT department में टेंथ प्लस ITI वालों को ही मौका दिया जाएगा, और एनसी वो आ, क्या बोलते हैं, अप्रेंटिस वालों को मौका दिया जाएगा। अप्रेंटिस वाले तो रहते ही रहते हैं। तो ये कुल मिला के मामला है। तो आप कहिएगा फाइनली हम लोग क्या समझे सर, तो फाइनली आप ये समझिए कि maximum post tenth plus ITI होने की संभावना है, और मिनिमम पोस्ट पे जो है वो नॉन ITI वाले बच्चे भी रहेंगे। तो और जिसमें नॉन ITI रहेगा उसमें ITI वाला भी भर पाएगा। तो ITI वाले हर जगह भर पाएँगे, लेकिन नॉन ITI वाले टेक्निकल पोस्ट पे, जो ग्रुप डी में टेक्निकल पोस्ट है उस पे नहीं भर पाएँगे। तो ये कुल मिला के मामला हो सकता है, और जब नोटिस आएगा तो लगभग इस बात पे मुहर लग जाएगी। अभी कुल मिला के मामला यही बनता हुआ प्रतीत हो रहा है। और ये बातें भी जो किसी ने, हमने भी बोली कि नहीं ग्रुप डी से ITI को हटा दिया जाएगा, तो ये उस दिन का उनका स्टेटमेंट था जिसके बिहाफ में सभी टीचरों ने ऐसा बोला। और अभी जो फाइनली दिख रहा है, जो फिर से हमने कोशिश की कि इस बात की जांच पड़ताल करने की, तब ये बातें सामने आई है। Thank you very much, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। और बहुत सारे बच्चे ग्रुप डी के बारे में बात कर रहे हैं कि जो सर हमको ग्रुप डी का बैच लेना है या अन्य बैचेस लेना है, तो हमारे पास बहुत जल्द हम आपको ये बैचेस शेड्यूल करके प्रॉपर वे में उपलब्ध करवा देंगे। आप क्या चाहते हैं ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Thank you very much, love you all, नमस्कार।